हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम करेंगे integration dx upon a plus b cos x वाले क्वेश्चंस का, ठीक है? तो स्टार्ट करते हैं। बट बिफोर दैट आपको पता होना चाहिए कॉस एक्स का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है। कॉस एक्स होता है one minus tan square x by two upon one plus tan square x by two, ठीक है? तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, उससे आपको अच्छे से क्लियर होगा कैसे। डी एक्स अपॉन, मान लो मैं दे रहा हूँ three plus two cos x, ठीक है, राइट। ए थ्री हो गया, बी टू हो गया। तो क्या बताया मैंने, मैंने बताया आपको कि जहाँ पर आपका कॉस एक्स लिखा है वहाँ पर ये रखो, क्या ये one minus tan square x by two upon one plus tan square x by two, right. इसके बाद एलसीएम लोगे डिनोमिनेटर में तो कुछ ऐसा आएगा, देखो, plus two into one minus tan square x by two, और जो one plus tan square x by two था वो ऊपर चला जाएगा, तो लिखेंगे इसको one plus tan square x by two और यहाँ पर डी एक्स, राइट। अगला स्टेप ध्यान से देखना, what is one plus tan square x by two? It is sec square x by two d x. उसके बाद नीचे देखो three plus three tan square x by two plus two minus two tan square x by two, जो बन जाएगा कुछ ऐसा, sec square x by two d x upon five plus tan square x by two, right. इस स्टेप पर एक बार आ जाओ आप, फिर करना क्या होता है, टेन एक्स बाई टू को टी पुट करना होता है, टेन एक्स बाई टू को टी पुट कर लेंगे। इसके बाद डिफ्रेंशिएट करते हैं बोथ द साइड्स। तो देखो इसका डेरिवेटिव क्या होगा, इसका होगा sec square x by two, sec square x by two और एक्स बाई टू का वन बाई टू, राइट। इसके बाद मैं आगे बढ़ता हूँ, तो वापस आते हैं यहीं पर, sec square x by two, और dx की जगह क्या लिखेंगे? dx यहाँ से निकालो, dx आएगा two d t upon sec square x by two. देखो यहाँ से dx ऊपर ले आया और इसको उधर ले गया, मेरे ख्याल से ठीक हो गई। हम्म, टू डी टी, हम्म, ठीक है, ठीक है, सेक्स स्क्वायर ही कट गया। नहीं यहाँ पर भी है ना, देखो यहाँ पर क्या five plus tan square x by two तो है ऑलरेडी हमारे पास, ये कट गया, तो ये क्या आया d t upon five plus t square कर देते हैं, चलो ठीक है। अब देखो इसके बाद इसको हम लिख सकते हैं root five square plus t square, and what is the integral of x square plus a square, ये होता है one by a tan inverse x by a plus c. तो ये क्या बन जाएगा one by a, one by a, a constant वाला होता है हमेशा, याद रखो। तो यहाँ आ गया टेन इनवर्स एक्स क्या होता है variable upon a plus c, जो बन जाएगा two upon root five tan inverse t की जगह क्या आएगा, टी है ना, हमने एज्यूम किया था अभी, ये रहा tan x by two, tan x by two upon root five plus c. तो ये था हमारा d x upon a plus b cos x का एक एग्जाम्पल लिया, उसे करके दिखाया। नेक्स्ट टाइम हम करेंगे d x upon a plus b sine x का वीडियो। ओके बाय।